लगभग हर व्यक्ति ये जानता है कि मनुष्य जीवन दुर्लभ है। जान लेने मात्र से कुछ भी होने वाला नहीं है। जैसा कि कहा भी गया, ज्ञान का सार आचार है। जब जान लिया कि मनुष्य जीवन दुर्लभ है तो उसका सार कैसे निकालें? दुर्लभ जीवन का ऐसा क्या करें जिससे ब्याज के रूप में देवयोनि मिले और नुकसान या लॉस के रूप में नरक या पशु योनि न मिले। जो व्यक्ति इन बातों को समझ लेता है वो सात व्यसनों अठारह पापों से बहुत दूर हो जाता है, क्योंकि ये ही वो व्यसन और पाप है जो हमें मनुष्य रूपी मूल पूंजी से ब्याज रूपी देव योनि से दूर करके मूल पूंजी को गंवाते हुए नरक और पशु योनि की ओर धकेलते हैं। मनुष्य जीवन की दुर्लभता एक कहानी से जानते हैं। जिस प्रकार चिंतामणि रत्न श्रेष्ठ होता है, वैसे ही सूर्यकांत मणि भी दुर्लभ व श्रेष्ठ होती है। एक सेठ के पास सूर्यकांत मणि थी। सेठ ने अपना अंतिम समय समझकर अपने पुत्र सोमनस को वो मणि दे दिया। सेठ ने मणि बड़े यत्न से अर्जित किया था। मणि देते हुए सेठ ने कहा, ये मणि कामधेनु के समान सब इच्छाओं और मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाली है। इसे जी जान से अधिक संभाल कर रखना, तुम्हारी सारी ही आवश्यकताएं और इच्छाएं पूर्ण होती रहेगी, तुम्हें किसी वस्तु का अभाव नहीं सताएगा। परंतु जीवन में संयम रखना, ये बात कभी भी न भूलना। सोमनस ने मणि तो ले लिया, परंतु उपयोग विधि से बिल्कुल अनजान था। पिता ने विधि बताई नहीं और बेटे ने पूछी नहीं। पिता स्वर्गवासी हो गया। स्वर्गस्थ पिता के पीछे जो भी क्रियाकर्म करने थे बेटे ने कर दिए। माता इस संसार में थी नहीं, किसी का अनुशासन रहा नहीं। फलस्वरूप वो उदंड, उच्छृंखल और शैतान हो गया। सातों ही व्यसन सोमनस ने सीख लिए। पिता की अंतिम शिक्षा संयम की बात भी भूल गया। वेश्या के घर आने जाने लगा। वेश्या को ही अपनी प्रेयसी या प्रेमिका समझने लगा। रात्रि के समय मूर्ख सोमनस दीपक की जगह उस मणि का प्रयोग करने लगा। एक दिन वैश्या उसके घर आई। उसने उपहार स्वरूप वो मणि सोमनस से मांग लिया। मूर्ख सोमनस ने बिना कुछ सोचे समझे उस मणि को वैश्या को दे दिया। वैश्या मणि लेकर अपने घर आ गई। मणि के गुणों से अनजान वैश्या ने उसे एक जौहरी को बेच दिया और मिले पैसों से उसने अपने लिए कुछ श्रृंगार की सामग्री और कुछ वस्त्र इत्यादि खरीद लिए। जौहरी ने उस मणि की परीक्षा की। रासायनिक प्रयोगों द्वारा उस मणि की सहायता से ढेरों सोना बना लिया।
जौहरी बहुत वैभव संपन्न हो गया, राजसी ठाट बाट से जीने लगा। पुण्याई प्रकट हो गई और लक्ष्मी की अपार कृपा हो गई। सारी सुख सुविधाएं जुटा ली उसने और उस संपदा का उपयोग दीनहीन एवं जरूरतमंद लोगों के लिए खुले हाथों करने लगा। तो ये मानव जीवन भी सूर्यकांत मणि के समान है। इसका सदुपयोग करना कोई कोई पारखी जौहरी ही जान सकता है, अन्यथा सोमनस व वेश्या की तरह करोड़ों की कीमत वाली मणि को कौड़ी के मोल गंवा देने वाले बहुत से लोग हैं। तो सूर्यकांत मणि रूप इस जीवन को सोमनस और वेश्या की तरह हल्के में न ले, जौहरी की तरह वो सब प्राप्त कर ले जिसके लिए ये जन्म मिला है। तो कितने लोग मनुष्य जीवन की दुर्लभता को समझते हैं, कमेंट में बताएं और उसके लिए वे क्या कर रहे हैं ये भी बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।